हेलो फ्रेंड्स आप सब का स्वागत है स्टाइल बाई मिना में आज मैं आपके साथ सेर करूं यह पैज़ वर्क पिलोग और कटिन एंस्टिचिंग तो देखिए 18 सेंटीमेटर के रुकड़े हमने कट कर लेने हैं इस तरीके से 18 सेंटीमेटर लंबाई और 18 सेंटीमेटर जो अब इस साइड से इनसान लगा था उसके उपर से हम इसको कट करेंगे कट करने के बाद इनको इस तरीके से अच्छे से नाफूं से प्रैस करते हूँ खोल देंगे सबी को खोल लेंगे अच्छे से इस तरीके से अब आए प्रैस की साहिता से प्रैस भी कर सकते हैं अब यह पट्टियां लेंगे दो पट्टियां लेंगे लंबी लंबी इसकी चोड़ाई है 9 सेंटीमेटर और लंबाई है इंच नहीं है तो इन पट्टियों को दोनों को एक ब्राबर कर लेंगे जिक इस तरीके से परेंद को स्टिच कर लिया हमने लिए और इसके हम चैया परट बनाएंगे दबल फोल्ड करेंगे एक बर फिर फोल्ड करेंगे इस तरीके से और अच्छे से नाखुम्से प्राइस करते हुए निसान लगा देंगे और फिर इसको हम चैयार पार्ट में इसको कट कर देंगे सबस्क्राइक पटीना करना, गरंखोते दो, सबस्क्राइब करना में और जो यह दोनूं वाइट और सफेद के बीच में इससिलाई लगी सेंटर ऐसी तरीखे Yap और शिलाई हम दोनों साइट लगा देंगे चारों को कम्प्लिट कर लेंगे से चारों को कंप्लिट करने के बाद एक स्केल की साहता से एक्स्ट्रा कपडा है इसको सिधा कर रेंगे और इसको भिल्कुल सिधा-सिधा हम काट लेंगे अब चारों पटियों को इसी तरीके से हम रेडी कर लेंगे अच्छे से सेट करते हुए कपड़े को काट देंगे पुली चैनल को सब्सक्राइब कर ले ऐसी नई नई वीडियो देखने के लिए नई ने डिजाइन देखने के लिए प्ली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को सेयर भी करें लाइक भी करें अब कर लिए अब कर लिए इस तरी के से रखेंगे अब पसमें इस तरी के से शिलाई करेंगे अब करेंगे अब इसको फिस से शिलाई करेंगे थैंक्स पूर वोचिंग मिलते फिर एक अने वीडियो के साथ बाइ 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 एक यास